ये कहानी है मोना की, इसकी शादी एक ऐसे घर पे हुई थी, जहां खाने में कुछ हो या ना हो, लेकिन हर चीज पर सब्जी जरूर होती थी तभी लोग समसियां तो खाते, लेकिन उनके घर में युद्ध तब छिड़ता, जब बाहर का खाना आता, क्योंकि लीला को बाहर का खाना जरा भी पसंद, ऐसे ही एक दिन मोना अपने किचन में खाना बना रही होती है, कि तब ही वहां उसकी सास लीला उसके पास आती है और उससे कहती है, बहू, आज खाने में क्या बन रहा है, मा जी आज ना मैंने खाने में खिचड़ी बनाई है, और आपको पता है मा जी, मैंने ना ये यूटूब से देख कर सीखी है, देख बहू, तू खाने में कुछ भी बना ले, लेकिन सबजी ना जरूर बनाना, पीना आजी सबजियां खिचड़ी में होंगी, तो उपर से सबजी क्यों खाएंगे, देख बहू, हमारे घर में ना कुछ भी बने, लेकिन सबजी का होना ज़रूरी होता है, इसलिए अब तू जादा सवाल जवाब मत कर, और खिचड़ी बना रहे हैं तो उसकी साथ सबजी भी बना ले, कह दिया तो कह दिया, इतना कहकर लीला अब अपने कमरे की तरफ चली जाती है, वही अपने सास का ओडर देख, मोना को काफी गुच्सा आता है, खुद को तो कुछ करना नहीं होता है, आज आती है ओडर जाडने, ना चाहते हुए भी अब मोना को खिचड़ी के स सबजी बनानी पड़ती है, कुछ देर बाद अब सभी खाना खाने बैठ जाते हैं, भावी लगता है, आज आपने खाना मन से नहीं बनाया, खाने में टेस्टी नहीं है, अरे देवर जी, अगर आप खिचड़ी पर सबजी का स्वाद लेकर खाएंगे, तो आपको स्वाद कैसे आएगा, अरे मैंने खिचड़ी बनाई थी, वो भी यूही बिना सबजी के खाई जाती है, सबजी के साथ कोई नहीं खाता, मोना तुम राहूल से ऐसे कैसे बात कर रही हो, हाँ तो मैंने क्या गलत बोल दिया, अरे भाई, वो खिचड़ी है, इसे बिना सबजी के कहती है, देख बहू, लेकिन हाँ, मेरी बात ना कान खोल के सुनले, सब्जी बनेगी और सब्जी भी हमारे घर में न भर बर के खाई जाती है, तेरे माई के जैसे नहीं है, कि सब्जी ना बनी हो, तो नून रोटी खाके काम चला ले, हमें तो सबजी भरबर के खाने की आदत है और हाँ ये भी बता दे अगर तुझे खाने बनाने में इतनी दिक्कत होती है न तो मैं एक नोकरानी रख लूँगी तु बस बता दे मुझे अगर ऐसी बात है न माजी तो ठीक है न आप रख लीजिए नोकरानी और मैं भी कब तक काम करती रहूँगी मैं न बहू हूँ ना कि नोकरानी और हाँ अगर आप नोकरानी रखोगी न तो मैं भी देखती हूँ कितने दिन तक जहल पाती है वो आपको क्योंकि आपके और आपके बच्चों के ड्रामे तो खतम होते नहीं है अरे भाई मैं भी इंसान हूँ जानबर नहीं हूँ जो काम करती रहूँ पूरा दिन तो आप लोग ओर्डर देते रहते हूं मुझे वो न आप गुस्से में खाने की टेबल से उठकर अपने कमरे की और चली जाती देख रहा है अपनी पतनी को अरे इसके तेवर इसकी हरकते देख के न कोई भी से सीधे मूँ बात करना पसंद तक नहीं करेगा अरे पतानी कौन से बूरे समय में न मैंने तेरी उस लड़ाकू विमान से शादी करवा दी अरे एक नंबर की लड़ाकू है वो मा अब मैं किसको क्या कहूँ ना तो वो कम है और ना ही आप एक को शान्त करने जाता हूँ तो दूसरी भरक जाती है दूसरी को शान्त करता हूँ तो पहली भरक जाती है अगर आप में से कोई एक घुसा कर रहा है तो दूसरी को शान्त हो जाना चाहिए लेकिन नहीं, आपको तो लड़ना है ना, तो लड़ो, अशान्त करो घड़ को हे भगवान, अभी तो शादी को ज़्यादा समय भी नहीं हुआ लेकिन मेरा बेटा तो अपनी बीबी के पलू से ऐसे बंद चुका है ना इतना बोलकर लीला भी अब अपना खाना छोड़ देती और अपने कमरे में जाने लगती तभी उसका बेटा राहुल उसे रोपते हुए कहता है मा आप खाना क्यों छोड़के जा रही हो, आप खाते लो नहीं बेटा, मुझे अब कोई खाना नहीं खाना, अरे जिस घर में खाने से पहले कलेश हो, वो खाना ही क्या खाना लीला गुस्से में वहां से चली जाती है और घर का माहूल देख विवेग को बहुत बुरा लगता है लेकिन बेचारा करता भी तो क्या ही करता मा और पत्नी के बीच में पस जो चुका था ऐसे ही समय बीटता है और समय के साथ उसके घर का माहूल और ज्यादा बिगड़ने लगता है एक दिन की बाद लीला अपने कमरे में बैट कर राधे राधे जप रही होती है तब ही वो देखती है कि विवेक आज बाहर से खाना लेकर आया है बाहर का खाना देखकर लीला अड़क जाती विवेक मुझे तो समझ नहीं आता तुम लोग मेरी बातों का मान क्यूं नहीं रखते हो अरे क्या इस घर में मेरी थोड़ी सी भी वैल्यू नहीं है क्या लेकिन मा ऐसा क्या हो गया भरा क्यू रही हो वा बेटा वा गलती करके तू पूछ रहा है कि क्या गलती कर दी अरे जब तुझे पता है कि हमारे घर में सबजी भर भरके खाते हैं तो क्या जरूत पड़ गई बाहर से खाना लाने की तुझे पता है ना बाहर के खाने में लेसन प्याज होता है और हम तो लेसन प्याज डालते ही नहीं है मा यह बिना लेसुन प्याज वाला खाना है और खा लोगे बाहर का खाना एक दिन तो क्या हो जाएगा रोज तो घर का ही खाते हैं न मेरी तो इस घर में कोई सुनता ही नहीं है कभी-कभी तो मुझे ऐसा लगता है कि इस घर में न मेरी कोई value नहीं है अरे मैं इस घर के गार्जेन हूँ ही नहीं बलकि मुझे तो ऐसा लगता है कि मैं तुम लोगों के उपर न बोज बन के रह रही हूँ मा कैसी बात कर रही आप एक मा बचों पर बोज कैसे बन सकती है बेटा यही सच है तब ही तो तू और तेरी पतनी मेरे साथ ऐसा कर रहे है अरे तुम्हें पता है न हमारे घर में जादा सबजी खाए जाती है लेकिन नहीं तुम लोग तो अपनी चला रहे हो इस घर में और सबजी बन कर वादी और यह पताने क्या उड़ पतांग से चीजे ला रहे हो मा यह कोई ऐसी वैसी सबजी नहीं है आपको पनीर की सबजी पसंद है न यह वही है लेला फिर से घर में आई हुए खाने पर ट्रामा करती है यह देख विवेक को बहुत गुसा आता है और वो वहां से सारे खाने को उठा कर डस्ट बीन में डाल देता है और जब इस बारे में मोना को पता लगता है तो मोना उससे में अपनी सास पर भड़क जाती है मा जी आपने खुद को समझ क्या रखा है हाँ माना कि मेरे ससुराल वाले सबजीयां खाते हैं लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आप बाहर का खाना डस्ट विन में फेको। देख बहू, मैंने तो किसी को नहीं बोला कि खाने को डस्ट विन में फेक दो। अब उसकी मर्जी है उसने फेक दिया, तो मैं क्या ही करू। वा माजी, आप इतनी चलाकी से ऐसे सब्दों का इस्तमाल करती है ना, कि सामने वाले का खूनी जल जाए। आपने बिना बात के ना कलेस कर दिया, जिसके कारून विवेक ने खाना डस्ट विन में फेक दिया। माजी, अगर आपको पनीर से इतनी ही दिक्कती तो आप बोल देती कि आपको सब्जी खानी है, मैं बना देती सब्जी, फाल तु मैं आपने कलेस कर वादिया घर में। बहु, बसकर, पहुत बोल लिया तुने, और मैंने भी पहुत सुन लिया, अरे तुम लोगों को मैं बोज नजर आ रही हूँ न, जो तुम मुझे दो वक्त का खाना नहीं दे पारे हूँ, अरे कितना खा लेती हूँ मैं, दो चार किलो ही तो खा पाती हूँ, तुमसे वो भी नहीं दिया जा रहा मुझे, तभी तो तुम मुझे बाहर का खाना खिलाते हूँ, अरे वो तंदूरी पंदूरी जैसी जो रोटियां होती है, उन्हें चबा चबा के न, किसी दिन मेरा दान तूट जाएगा, और वही खाना खा खा के न, मेरी हड़्या कमजोर हो जाए अरे कभी शुगर बढ़ेगा, तो कभी शुगर कम हो जाएगा, अरे इसी तरह से अपडाउन करते करते न, मैं किसी दिन उपर ही पहुँच जाओंगी, और उसकी बाद न, तुम अपनी कुटो वाली रोटिया खाते रहना चबा चबा के, अरे अब मेरी परवा किसको ही र विवेक गुस्से से भड़क जाता है, अरे बस करो आप दोनों यार बस करो, बहुत बोला आप लोगों ने, और मैंने बहुत सुन लिया, रोज रोज की चिक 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 सुन सुनकर मैं परिशान हो चुका हूँ, ओफिस जाता हूँ, वहां का काम होता है, स्ट्रेस होता है, घर आता हो तो आप लोगा ड्रामा देखता हूँ, अरे मैं क्या कुरूँ, हाँ क्या कुरूँ मैं, मेरा तो मन करता है घर छोड़के भाग जाओ, अगर आप दोनों शानत नहीं रही, और ऐसी हरकते करती रही, मैं सच कह रहा हूँ, मैं घर छोड़के भाग जाओंगा, इ अपनी सास को अवाज लगाती लेकिन उसके सास गुस्से में मूँ फुलाकर बैठी होती है ये देख मोना अब अपनी सास के पैर के पास आकर बैठ जाती है और उससे माफ़ी मांगते हुए कहती है माजी आपना मूँ मत फुलाया करो अरे गलती तो इंसान से होती है ना और हम तो आपके बच्चे हैं अब माजी माफ भी कर दो ना अब आपी देखिए ना लडाई तो हमारी हो रही है और विवेक जी को कित्ती परिशानिया हो रही है और इस लडाई के चक्कर में विवेक जी ने धमकी दिया कि मैं घर छोड़ कर चला जाऊंगा बहू मैं तुझसे ना कोई भी पहस नहीं करना चाहती तू तो हमेशा मुझे ऐसे चिलाती रहती है कि मैं कोई छोटी बच्ची हूं अरे बहू अम मेरी उमर ओच चुकी है तुझे अपनी सास की सेवा करनी चाहिए और घर का खयाल रखन चाहिए मेरHY खाने पेने का सोचना चाहिए लेकिन तू है कि हमेशा मुझे सुनाती रहती है माघी शायद ना मेरी ही गलती है मुझे ही समझना चाहिए था कि मेरे सब्जी ना बनाने से ना आप लोगों को कितनी परेशानिया गोट बहू मुझे माफ कर देना जाने ही अन् jusाने में मैंने तुझे बहुत कुछ सुना दिया और तेरे साथ-साथ मैंने अपने बेटे को भी बहुत सुना दिया मुझे तुम दोनों माफ कर दो मानना कि घर में हर कोई सबजी खाना पसंद करता है मुझे मानना पड़ेगा, कि हर वैक्ती ना, हर समय सबजी नहीं खा सकता घर के खाने के साथ साथ ना, भार के खाने का भी स्वाद आना चाहिए ऐसे ही अब दोनों, सास और बहु को अपनी गलती का एहसास होता है मा जी आपको और मुझे हम दोनों को इना अपने अपनी गलती का एहसास हो चुका है तो क्यों ना हम एक दूसरे से वादा करते हैं कि आज से ना मैं सबजी बनाऊंगी और आप बाहर का खाना आने से नहीं रोकोगी हाँ बहू मैं तुझ से वादा करती हूँ आज के बाद ना मैं बहार के खाने के लिए ना कोई भी ड्रामा नहीं करूंगी मा जी वो सब तो ठीक है लेकिन विवेक जी के गुस्ते का क्या करेंगे हम उनको कौन मनाएगा तू उसकी चिंता मत कर मैं उसके पास जाऊंगी ना और अगर मैंने एक बर प्यार से सौरी जो बोल दिया वो मान जाएगा इस तरह दोनों साज बहू विवेक के कमरे में जाती है और कान पकड़ के उनके सामने खड़ी हो जाती ये देखकर विवेक को बहुत हसी आती है और वो उनकी मासूमियत देखकर उन्हें माफ कर देता है जिसके बाद अब मोना के ससुराल में सभी लोग सबजी भरपूर मातरा में खाते हैं दोस्तो अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा